नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study के एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज एक इंपॉर्टेंट न्यूज हम करने जा रहे हैं, Deve Gowda to pay two crore to a firm for loss of reputation. ठीक है, hd Deve Gowda की यहाँ पे बात हो रही है, एक्स पीएम और एक्स सीएम रह चुके हैं karnataka के। ऐसा क्या हुआ था कि इनको एक फर्म को डिफेमेशन के चलते दो करोड़ रुपए की मानहानि देनी पड़ी। तो देखेंगे क्या इसके पीछे का मैटर था, क्या एग्जैक्टली पूरा इशू था और क्यों सेशन कोर्ट ने ये जजमेंट दिया। अगर आप स्टेट जुडिशियल एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज आप हमारे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। कोर्सेज के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। साथ ही साथ study iq पर विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरी जितनी भी वीडियोस आती हैं सबको आप मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। अब देखते हैं एग्जैक्टली क्या थी एक न्यूज़। एक कंपनी है karnataka में, नंदी इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर एंटरप्राइज। वो एक नंदी इंफ्रास्ट्रक्चर या एक, एक, एक हाई स्पीड कॉरिडोर बना रही है, रोड कॉरिडोर, जो कनेक्ट कर रहा है बेंगलुरु को और मैसूरू को। अब यहाँ पे इस कंपनी ने Deve Gowda के अगेंस्ट एक केस फाइल किया 2011 के एक स्टेटमेंट की वजह से। देखते हैं क्या था 2011 का स्टेटमेंट और ये भी देखेंगे कि सेशंस कोर्ट ने Deve Gowda को क्या-क्या बातें बोली। अब बात है 2011 की, एक इंटरव्यू चल रहा था कन्नड़ न्यूज चैनल में, उसका नाम था गोदरा गर्जने, प्रोग्राम का नाम था। अब गोदरा गर्जने में hd Deve Gowda ये कहते हैं, ये जो NICE कंपनी है, NICE कंपनी कौन चला रहे थे? अशोक खेनी, ये फॉर्मर बीदर से एमएलए भी रह चुके हैं, कांग्रेस के एमएलए थे। इनकी कंपनी है, इनके पास कंस्ट्रक्शन का परमिट है, ये कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं उस, उस पूरे के पूरे एक्सप्रेसवे को। अब ये कहा, ये जो NICE कंपनी है जिसने BOOT build own operate transfer पे ये प्रोजेक्ट लिया है, ये कंपनी एक एक्स्ट्रा लैंड एक्वायर कर करके लूट कर रही है। मतलब this company is nothing but a ठग काइंड ऑफ। इस तरह के स्टेटमेंट्स दिए गए एक पब्लिक चैनल पे जो 24/7 चलता है और सारे Deve Gowda के जो व्यूज हैं वो एयर हुए, लोगों ने सुने। साथ ही साथ ये भी कहा कि ये जो कंपनी है ये लैंड माफिया लोग चला रहे हैं। तो इस तरह से इस प्रोजेक्ट के बारे में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, प्रोजेक्ट है ये कनेक्ट कर रहा है बेंगलुरु को मैसूरू से। तो इस तरह से इस प्रोजेक्ट के बारे में बोला गया और कंपनी के ऑपरेटर्स के बारे में, जो कंपनी के, जो कंपनी को चलाते हैं, जो डायरेक्टर हैं, कंपनी के प्रमोटर्स हैं जो, उनके बारे में ये बोला गया। अब देखते हैं ये एग्जैक्टली प्रोजेक्ट क्या है और क्यों इतना पॉलिटिकल टसल यहाँ पे हुआ और क्यों कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा। अब बैंगलोर मैसूर इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर 1995 में खुद hd Deve Gowda ने ही क्लियर किया था। रीजन ये था, उस समय बेंगलुरु का एक्सपेंशन हो रहा था, तो उसको एक, एक ऐसा कनेक्टिविटी की नेसेसरी थी, जो नेसेसिटी थी, जो आसपास के एरिया से कनेक्ट कर पाए और मैसूरू जैसे एरियाज को सेटेलाइट टाउन बना पाए। तो इससे क्या होगा, आने वाले समय में बेंगलुरु का रोड इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा होगा और कनेक्शन, जो कंजेशन है बेंगलुरु का वो भी कम होगा। साथ ही साथ लोगों का जो मोबिलिटी है वो भी फास्ट हो जाएगा और बाकी एरियाज भी डेवलप होंगे, जिससे हम कहते हैं स्पिल ओवर इफेक्ट होगा बाकी एरियाज पे। अब जब ये प्रोजेक्ट फाइनलाइज किया गया खुद gowda फैमिली द्वारा, उसके बाद Deve Gowda एक समय के बाद पावर से बाहर आ गए। तो उस समय ये जब प्रोजेक्ट दिया गया था एक कंपनी को, उस कंपनी ने फर्दर एक और कंपनी फॉर्म की NICE और इस प्रोजेक्ट को आगे हैंडओवर कर दिया। तो मतलब यूजुअली क्या होता है, कंस्ट्रक्शन का एक कंपनी परमिट ले लेती है, कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट ले लेती है और फिर सब कॉन्ट्रैक्टर्स को अपॉइंट कर लेती है कंस्ट्रक्शन करने में। तो यही उस कंपनी ने किया। बेंगलुरु बैंगलोर मैसूर एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के लिए थर्टी इयर्स की जो बूट साइन की गई थी उसके चलते NICE एक कंपनी फॉर्म की गई। अब जब 2004 की बात है, 2004 में जब वापस से पोल हुए तो वहां पे एक टसल, वहां पे पॉलिटिकल टसल दिखने लगा। अब Deve Gowda को उस समय पोल में एक मुद्दा उठाना था, तो ये मुद्दा उस समय उठा दिया गया कि ये कंपनी जो है ठीक से काम नहीं कर रही। हमने जो एक प्रोजेक्ट सैंक्शन किया था 1995 में, जो पब्लिक प्रोजेक्ट था, पब्लिक इंटरेस्ट में जाना था, उसमें एलिगेशंस लगाने लग गए कि करप्शन हो रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा लैंड एक्वायर करने लग गई है। अब कंपनी अपना काम कर ही रही थी कि उसको हाई कोर्ट ले जाया गया। उस समय इस प्रोजेक्ट को थोड़े समय के लिए रोक दिया गया, ठीक है। और ये कहा गया कि कंपनी ने 40% से ज़्यादा लैंड जो है वो एक्वायर कर ली और इस तरह से डिफेमेटरी रिमार्क्स जो है वो कंपनी के लिए दिए गए। देखो, मुद्दा पूरा का पूरा पॉलिटिकल टसल था, दो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में, दो पॉलिटिकल राइवल्स के बीच में। लेकिन इसको सेशन कोर्ट ने कैसे डील किया डिफेमेशन के केस में, उसको हम देखेंगे। अगर हम अभी प्रेजेंट स्टेटस देखें कि 1995 का प्रोजेक्ट जो 30 साल के लिए बूट पे सैंक्शन किया गया था वो अभी तक पूरा ही नहीं हुआ। पूरा क्या, वो नियर स्टार्ट है अभी भी, बियॉन्ड कंप्लीशन या नियर स्टार्ट है अभी भी। वहां पे अभी भी अगर आप देखें 40-45 किलोमीटर्स का जो एरिया जो डेवलप होना था उसमें मुश्किल से 10 से 12 किलोमीटर ही डेवलप हो पाया और अभी तक ये पेरिफेरल रोड जो है और ये जो कनेक्टिंग रोड्स हैं ये सब कुछ भी डेवलप नहीं हो पाई। अब इसकी वजह से कंपनी ने सेशंस कोर्ट में एक एक पिटीशन फाइल की। कंपनी ने दो बातें रखी, बोले इस तरह के जो स्टेटमेंट्स उन्होंने हमें दिए हैं, ये जो स्टेटमेंट्स इस तरह के आए हैं, इससे हमें 10 करोड़ का, हमारी कंपनी की रेपुटेशन को 10 करोड़ का मानहानि हुआ है, लॉस हुआ है, इसलिए हम Deve Gowda से ये 10 करोड़ रुपए डिमांड करते हैं। उसके अलावा जो लॉसेज हैं वो अलग से अलग हैं, सेकेंडरी हैं, लेकिन ये मेजर लॉस है हमारी मानहानि का, हमारी कंपनी की रेपुटेशन का लॉस हुआ है इस तरह के स्टेटमेंट देने से। आपने हमें ये कहा कि हम लूट रहे हैं, हम लैंड माफिया हैं, तो इससे हमें काफ़ी लॉसेज जो हैं रेपुटेशन के देखने पड़ रहे हैं। आगे हमें नए प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट से नहीं मिल पाएंगे। इनफैक्ट कंपनी ने कुछ और एविडेंसेस भी साथ ही साथ दिए। कंपनी ने ये तक कहा कि कंट्री का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जो national Indian National Remote Sensing Agency द्वारा प्रॉपर अप्रूव किया गया। अप्रूव कैसे किया गया? क्योंकि इस रिमोट सेंसिंग एजेंसी के सैटेलाइट के थ्रू हमने प्रॉपर मैपिंग की है, हमने जीआईएस को यूज किया है, हमने मैपिंग की है, हमने टोटल सर्वे किया है हर लैंड का और अकॉर्डिंगली लैंड एक्वायर किया। जितनी लैंड रिक्वायर्ड थी उतनी ही हमने एक्वायर की और टोपोग्राफी के अकॉर्डिंग ही एक्वायर किया कि जहां जहां पे हमें लगता था कि लैंड जो है वो एग्रीकल्चर पर्पस में जा सकती है, वो लैंड हमने नहीं एक्वायर की, हमने उसकी जगह ऑल्टरनेट लैंड जो है वो कॉरिडोर जो है वो एक्वायर किए। तो इस तरह से कंपनी ने यह भी कहा कि NICE जो है देश का, ये बैंगलोर और मैसूरू इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर जो है, बीएमआईसी जो है, ये पहला ऐसा कंट्री का प्रोजेक्ट बने, बनता अगर टाइम से बन जाता तो जिसने प्रॉपर रिमोट सेंसिंग को यूज किया था। तो इसी के चलते वर्डिक्ट क्या आता है, सेशन कोर्ट क्या कहता है? देखो सेशन कोर्ट ये कहता है कि Deve Gowda ने जो स्टेटमेंट दिए वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड थे, मैलिशियस स्टेटमेंट है। इस तरह से कंपनी की रेपुटेशन को आप हैम्पर नहीं कर सकते, ये प्राइमरी चीज है। कंपनी ने 10 करोड़ की डिमांड की थी, लेकिन कोर्ट ने 2 करोड़ अप्रूव किया। कोर्ट ने कहा कि इमीडिएटली Deve Gowda जो है वो NICE कंपनी को 2 करोड़ की मानहानि दे। साथ ही साथ कोर्ट ने कुछ और बातें भी बोली। कोर्ट ने यह भी कहा कि एक ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो नेशनल इंपॉर्टेंस के, स्टेट इंपॉर्टेंस के होते हैं। अब ऐसे में अगर इस तरह की इश्यूज को क्रिएट किया जाएगा, इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स को क्रिएट किया जाएगा, तो का, जो कंपनीज हैं वो काम नहीं कर पाएंगी और जो नेशनल प्रोजेक्ट्स हैं या स्टेट्स प्रोजेक्ट्स हैं वो टाइम से टेक ऑफ नहीं कर पाएंगे। ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ये मैसिव इंपॉर्टेंस के होते हैं, इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है देश के डेवलपमेंट में, स्टेट के डेवलपमेंट में। और अगर इस तरह से बार बार मैलिशियस स्टेटमेंट दे के आप रोकेंगे, डिले करेंगे, तो फिर लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट भी हैम्पर होगा। और जैसे कि इस केस में देखा भी गया कि ऑलरेडी जो प्रोजेक्ट दस पाँच सात सात साल में बन जाना चाहिए था, जिसको 2002-2003 से फंक्शन हो जाना चाहिए था, वो अभी तक बहुत ही इनिशियल स्टेज पे पड़ा हुआ है और उससे काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट एस्केलेशन भी आया। अब दोबारा से जब नया प्रोजेक्ट बनेगा 25 साल के बाद, उस प्रोजेक्ट को जब आप आगे ले जाएंगे तो जो कॉस्ट आपने उस समय सोची थी अब और ज़्यादा कॉस्ट एस्केलेशन आ गई होगी और स्टेट गवर्नमेंट को टैक्स पेयर के पैसे को और ज़्यादा देना पड़ेगा। मतलब पैसे की बर्बादी बहुत ज़्यादा है, समय बहुत ज़्यादा खराब हुआ और इससे बेंगलुरु पे एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट बहुत लंबे समय तक रहा कि पॉपुलेशन वहाँ की डिकंजेस्ट नहीं हो पाई। इसलिए कोर्ट ने कहा कि इस तरह से इस तरह के अगर स्टेटमेंट्स आते रहेंगे तो हम आ, हम आ, मतलब ये समझते हैं कि जो डेवलपमेंट है वो इम्पैक्ट होगा। इसलिए हम एक परमानेंट इंजंक्शन भी यहाँ पे इशू कर रहे हैं कि कभी भी इससे आगे इसके बाद Deve Gowda या इस तरह का कोई भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए इस स्टेट में या इस एरिया में नहीं दिया जाएगा। और इसी के चलते दस द, दो करोड़ रुपए जो है वो मानहानि तो साथ ही साथ फाइनल कोर्ट ने बोला ही एक पनिशमेंट दी, यहाँ पे एक पेनल्टी लगाई Deve Gowda पे, डिफेंडेंट पे कि आप इसको पे करें। UPSC IAS के हमारे स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं, इसको आप परचेस कर सकते हैं हमारी ऐप से, हमारे वेबसाइट से। 50% अभी डिस्काउंट चल रहा है, आप इसको जल्दी परचेस कीजिए। साथ ही साथ इस तरह के और और न्यूज़ और पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स और इंपॉर्टेंट चीज़ें exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो मैं लाता रहूँगा। मिलते हैं अगले किसी सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.